Hello friends, welcome to online study with Bhavna. Friends, आज की वीडियो में हम हिमाचल के प्रसिद्ध मंदिरों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन एचपी के सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। इन क्वेश्चन के साथ साथ जो भी अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे उन्हें भी हम साथ में डिस्कस करेंगे। लेकिन क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हिमाचल में मंदिर निर्माण की जो शैलियां हैं उनमें से तीन प्रमुख शैलियां हैं। नंबर वन शिखर शैली, शिखर शैली, नंबर टू पैगोडा शैली और नंबर थ्री पहाड़ी वास्तु शैली। इन तीनों शैलियों में जो है मंदिरों का निर्माण हुआ है। मैक्सिमम मंदिरों का निर्माण इन्हीं तीन शैलियों में हुआ है। ओके, जो शिखर शैली है उसके मंदिर, मंदिरों का जो आधार है वो चार कोनों वाला है। चार कोनों वाले ये मंदिर होते हैं और इनकी छतें जो हैं वो सपाट होती हैं, बिल्कुल प्लेन होती हैं। ओके, नेक्स्ट है पैगोडा शैली। पैगोडा शैली के मंदिर आयताकार और वर्गाकार होते हैं। तो नेक्स्ट है पहाड़ी वास्तुशैली। पहाड़ी वास्तुशैली के जो मंदिर होते हैं वो गुंबद नुमा होते हैं और इनकी दीवारों और छतों पर जो है चित्रों से उनको सजाया जाता है। ओके, तो अब हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी देवी की पिंडी को लोहड़ी के अवसर पर मक्खन चढ़ाने की परंपरा है? यह, यह देवी ब्रजेश्वरी है। इनकी पिंडी को लोहड़ी के अवसर पर मक्खन चढ़ाने की परंपरा है और यह ऐसी मान्यता है कि महिषासुर के साथ जब माता का युद्ध हुआ था तो उनके शरीर पर कुछ जख्म लग गए थे, तो उन जख्मों को भरने के लिए ही, मतलब उन जख्मों को मरहम लगाने के लिए ही लोहड़ी के अवसर पर मक्खन चढ़ाने की परंपरा है। ओके, ब्रजेश्वरी देवी का मंदिर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में कांगड़ा घाटी में जो भूकंप आया था उसमें यह मंदिर तहस नहस हो गया था। तब उसके बाद 1908 से लेके 1925 तक दोबारा से इसका निर्माण करवाया गया। और एक और क्वेश्चन इससे रिलेटेड है कि 1360 ईस्वी में 1360 ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक ने भी इस मंदिर को क्षति पहुंचाने की कोशिश की थी। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी माता की प्रतिमा छिन्न मस्तिका के रूप में पूजी जाती है? तो वो देवी चिंतपूर्णी है। देवी चिंतपूर्णी जो है वो छिन्न मस्तिका के रूप में पूजी जाती हैं और ये डिस्ट्रिक्ट ऊना में है। देवी चिंतपूर्णी डिस्ट्रिक्ट ऊना में है और चिंतपूर्णी में माता सती के चरण गिरे थे तथा जो ब्रजेश्वरी देवी हैं जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा पे, वहाँ पे माता के वक्ष, सती माता के वक्ष गिरे थे। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडी के भूतनाथ मंदिर को कौन से राजा द्वारा बनवाया गया था? तो राजा अजवर सेन के द्वारा मंडी के भूतनाथ मंदिर को बनवाया गया था पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में बनवाया गया था और यह मंदिर जो है यह शिखर शैली में बनाया गया। शैलियाँ से रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मंडी का भूतनाथ मंदिर शिखर शैली में बनाया गया। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी देवी जो है वो शिशु दात्री नाम से विख्यात है? तो माता शिमसा देवी जो है वो शिशु दात्री नाम से विख्यात हैं। शिमसा माता को संतान देने वाली माता के नाम से भी जाना जाता है और यह कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? जिला मंडी में है। नेक्स्ट है, हिडिंबा देवी मंदिर का निर्माण कौन से राजा द्वारा करो, कौन से राजा ने करवाया था? ये थे राजा बहादुर सिंह, इन्होंने करवाया था। ये कुल्लू के राजा थे, इन्होंने पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में इस मंदिर का निर्माण करवाया था। और एक और क्वेश्चन जो है हिडिंबा देवी मंदिर से पूछा जाता है कि यह मंदिर कौन सी शैली में बनाया गया है? तो यह पैगोड़ा शैली में यह मंदिर निर्मित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृकुला देवी मंदिर कौन से जिले में है? यह लाहौल स्पीति के उदयपुर में है, डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति के उदयपुर में है यह। और जो मृकुला देवी का मंदिर है, पहले जिस गांव में यह मंदिर है पहले उसका नाम मृकुला ही था, लेकिन बाद में राजा चंबा के राजा उदय उदय सिंह ने उसका नाम बदलकर उदयपुर कर दिया था। तो मृकुला देवी का मंदिर लाहौल स्पीति के उदयपुर में है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सन टेम्पल सूर्य मंदिर कहाँ पे है? यह नीरथ शिमला में है और इस मंदिर के पास ही सतलुज नदी बहती है। तो यह मंदिर कौन सी शैली में है? यह मंदिर शिखर शैली में निर्मित है। 1810 ईस्वी में गोरखों ने इस मंदिर पे आक्रमण किया था और मंदिर में जो बहुमूल्य स्वर्ण कलश था वो गायब हो गया था, उसको उन्होंने चुरा लिया था। नेक्स्ट है, बाला सुंदरी मंदिर का निर्माण कब हुआ? तो सतारह सौ तिरपन ईस्वी में, सेवनटीन फिफ्टी थ्री में जो है बाला सुंदरी मंदिर जो सिरमौर में है, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है, राजा दीप प्रकाश ने इसका निर्माण करवाया था। और जो बाला सुंदरी मंदिर है उसको चौरासी घंटियों वाला मंदिर भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, हिडिंबा देवी का मंदिर कौन सी शैली में बना है? तो यह पैगोड़ा शैली में बना है। और यह जो है इसका निर्माण किसने करवाया था? बहादुर सिंह ने। महा नेक्स्ट है, महाराजा संसार चंद की रानी प्रसन्ना देवी ने 1802 में कौन से मंदिर का निर्माण करवाया था? तो उन्होंने नर्मदेश्वर मंदिर जो सुजानपुर टिहरा में है उसका निर्माण करवाया था। यह मंदिर जो है भगवान शिव को समर्पित है। तो यह कौन सी शैली में बना है? यह राजस्थानी शैली में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, कांगड़ा का मसरूर मंदिर जो है वो कौन सी शैली में है? कांगड़ा का मसरूर मंदिर नागर शैली में है। तो कुछ जो मसरूर मंदिर है इसको जो है इसकी तुलना किससे की जाती है? अजंता और एलोरा की गुफाओं से की जाती है। और ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि हिमाचल का कौन सा मंदिर है जिसकी तुलना अजंता और एलोरा की गुफाओं से की जाती है? तो वह कांगड़ा का मसरूर मंदिर है। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से मंदिर के पुजारी राजपूत घराने के हैं? तो नागिनी माता मंदिर नूरपुर कांगड़ा में है। इसके जो पुजारी हैं वो राजपूत घराने के हैं। तथा इस जगह का पहले नाम टीका कोड़ी था। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सी जगह का नाम पहले टीका कोड़ी था, तो यह नूरपुर नागिन, जहाँ नागिनी माता मंदिर है। नेक्स्ट है, एक हज़ार नौ में महमूद गजनवी ने किस मंदिर को लूटा था? तो ब्रजेश्वरी देवी मंदिर को महमूद गजनवी ने लूटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, माघ कृष्ण चतुर्दशी को लगने वाला विशाल मेला जिसे तारा रात्रि के नाम से जाना जाता है, कौन से स्थान पर लगता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह मेला लगता है बैजनाथ मंदिर में। बैजनाथ मंदिर में यह लगता है और जो बैजनाथ मंदिर है वह बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। तथा यह मंदिर जो है शिखर शैली में बनाया गया है, शिखर शैली में निर्मित है यह मंदिर। और इस मंदिर एक और क्वेश्चन यहाँ से आता है, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो इस मंदिर का निर्माण मयूक और आहूक नामक दो व्यापारियों ने करवाया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री शक्ति देवी मंदिर छतराड़ी कौन से राजा के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था? तो इसका निर्माण सातवीं आठवीं शताब्दी में राजा मेरू वर्मन के द्वारा करवाया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाला सुंदरी मंदिर कहाँ पे है? तो बाला सुंदरी मंदिर सिरमौर के त्रिलोकपुर में है, जिसका निर्माण किसने करवाया था? राजा दीप प्रकाश ने सेवनटीन फिफ्टी थ्री में करवाया था, राजा दीप प्रकाश ने। ओके, नेक्स्ट है, मंडी के किस शासक ने तेरह सौ छियालीस ईस्वी में पराशर मंदिर निर्मित करवाया था? तो राजा बाणसेन ने पराशर मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, उदयपुर का प्रसिद्ध मृकुला देवी मंदिर किस सामग्री से बना है? ये लाहौल स्पीति में है और यह लकड़ी से बना हुआ है। नेक्स्ट है, कामाक्षा मंदिर कहाँ पे स्थित है? यह करसोग में है और यह पैगोडा शैली में बनाया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैजनाथ मंदिर का उन्नीसवीं शताब्दी में किस शासक ने जीर्णोद्धार किया था? तो ये महाराजा संसार चंद, यहाँ द्वितीय होगा, महाराजा संसार चंद द्वितीय ने इसका मतलब इसको इसका जीर्णोद्धार करवाया था, इसको ठीक करवाया था, एक क्षतिग्रस्त हो गया था, ये करवाया था इन्होंने सेवनटीन एटी थ्री से एटी सिक्स तक। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you, keep watching.